नमस्कार साथियों, ये प्रार्थना पत्र हमारे विद्यालय के विद्युत कनेक्शन के सुधारने के लिए दिया गया था 2019 में। आपको यकीन नहीं होगा, इस प्रार्थना पत्र को देने के दूसरे ही दिन तुरंत इस पर प्रतिक्रिया व्यक्त की गई, अर्थात हमारे विद्यालय में दूसरे दिन ही ट्रांसफार्मर से लेकर और हमारे विद्यालय तक का पूरा कनेक्शन नई पूरी केबल डालते हुए विभाग द्वारा सही किया गया। और इस प्रार्थना पत्र को हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। बहुत ही साधारण सिंपल प्रार्थना पत्र है। इसमें हमारे प्रधान जी और हमारे एसएमसी अध्यक्ष और एसएमसी की बैठक करते हुए ये प्रार्थना पत्र हमने लिखा था। उसी एसएमसी की बैठक के दौरान ही हमने इसमें इस तरह से इसको लिखकर और पत्र व्यवहार पर अंकित करते हुए इस प्रार्थना पत्र को खुद बाई हैंड, बाई पोस्ट नहीं, बाई हैंड सामने से जाकर विद्युत अभियंता जी को देकर आई थी, J.E. जी को दे देकर आई थी स्वयं। तो ये यहाँ पर ये दिनांक और पत्रांक संख्या पड़ी हुई है हमारे विद्यालय की। इस तरह से सेवा में विद्युत अभियंता सिकहरा जनपद कासगंज, आपका जो भी स्थान है आप वो लिख सकते हैं। विषय प्राथमिक विद्यालय खरगातीपुर का विद्युत कनेक्शन सुधारने हेतु। महोदय, आपसे विनम्र निवेदन है कि प्राथमिक विद्यालय खरगातीपुर का विद्युत कनेक्शन खराब है, जिससे विद्यालय का शिक्षण कार्य बाधित हो रहा है। ये उस समय की बात थी जब अंधेरा हो जाता था, मौसम भी खराब रहता था, कमरों में बरसात अरसात का टाइम रहता था, अंधेरा होता था, तो हम बच्चों को पढ़ा नहीं पाते थे। कनेक्शन पोल मीन्स ट्रांसफार्मर से लेकर विद्यालय तक का खराब है। अतः आपसे अनुरोध है कि यथाशीघ्र विद्यालय का विद्युत कनेक्शन सही करने का कष्ट करें और मीटर नंबर यहाँ पर इस तरह से ये नोट कर दिया गया है और ये हस्ताक्षर हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। बहुत साधारण सा एप्लीकेशन है। इसमें दिनांक, पत्रांक संख्या जो हमने ऊपर यहाँ पर डाली है, इसको यहाँ पर भी हम लिखेंगे जो कि इसमें रह गया है। तो आप इस प्रार्थना पत्र को इसकी पी डी एफ लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्राप्त कर सकते हैं। और साथियों, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि ये प्रार्थना पत्र आपको कितना सही लगा लगा है, क्योंकि ये एक एग्जाम्पल है।
इसके बाद हमारे यहाँ लाइट हमारे विद्यालय में सही हो गई है और तब से अभी तक सही ही चल रही है। ये 2019 का प्रार्थना पत्र है, जिसको मैंने आप लोग के साथ शेयर करना बहुत ही ज़रूरी समझा, क्योंकि बिना लाइट के विद्यालय में शिक्षण कार्य सुचारू रूप से चल सके और अब तो स्मार्ट क्लासेस हैं, साउंड सिस्टम है हाँ इन सबको, इन सब का जो सुचारू रूप से कार्य है, वो बिना लाइट कनेक्शन के चल ही नहीं सकता है। तो इसलिए यदि आपके विद्यालय में कनेक्शन खराब है कहीं से भी तो आप इस तरह से आप अपने ग्राम सॉरी, आप अपने जो न्याय पंचायत है या जो ब्लॉक है, उस के अभियंता जी को इस तरह से प्रार्थना पत्र लिख सकते हैं। यदि उनको नहीं लिख सकते हैं तो आप अपने A B S C sir को लिख सकते हैं। वैसे तो अब विद्युत विद्युत अभियंता जी को ही लिखेंगे आप। जिस विभाग के लिए आपको जिस काम की ज़रूरत है, आपको उसी विभाग के लिए ये प्रार्थना पत्र लिखना चाहिए। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। और इसी प्रकार के महत्वपूर्ण प्रार्थना पत्र आपको आगे भी मिलते रहेंगे। उन सबको पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।